वेल्कम टू मिश्टी सुईट होम प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और बिल आइकन को दवा दे ताकि मेरी वीडियोज की जानकरी आपके पाद सबसे पहले पहुचे हलो फ्रेंड्स मैं हूँ सर्मिष्ट आज मैं आपसे बेंगॉल्य रेसिपी शेयर करूंगी पोटल चिंगडी पोटल चिंगडी के लिए हमें चाहिए पोटल यानी पर्वल, आलू, कटा हुआ प्यास, अध्रक लसुनका पेस्ट, धनिया पाउडर, जीरा, नमग, गरम मसाला, चीनी, कश्मीरी चिली पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी, तेजपत्ति और हरी मिट्ज और हमें चाहिए प्राउन, मैंने यहाँ प्राउन को मास्टर अल में हल्दी और नमक मिक्स करके फ्राई किये प्राउन फ्राई हो चुकी है, फिर हम एक पैन पर मास्टर अल डालेंगे, फोर टेबल स्पूल, उसके अंदर हम जीरा और बेलीप्स को डाल देंगे, फिर उसके अंदर हम परवल और आलू को आट करेंगे, अच्छिसे फ्राई करेंगे, थोड़ा सा नमक आट करके, हम इसे एक डिलीट से बंद कर देंगे क्योंकि हमारी परवर और आलू अच्छे से बॉयल हो जाए यह देखिए प्राई हो चुकी यह अच्छे से फिर हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे वही पैन पर हम मास्टर डाल डाल देंगे उसके अंदर हम कटा हुआ प्याज को आइट करेंगे प्याज को अच्छे से फ्राई करना होगा फिर उसके अंदर हम अद्रक और लसून का पेस्ट आइट करेंगे मसाला को हमें अच्छे से फ्राई करना होगा फिर उसके अंदर हम नमक धनिया पौडर, अल्दी पौडर, जीरा पौडर, कश्मीरी चिली पौडर, चीनी और गरम मसाला अट करेंगे, थोड़ी थोड़ी पानी देकर मसाला को अच्छे से फ्राई करेंगे फिर उसके अंदर हम हरी मिर्च अट करेंगे मसाला अच्छे से फ्राई होने के बाद हम उसके अंदर प्राउन को आट करेंगे फिर उसके अंदर हम फ्राई किया हुआ परवल और आलू को आट करेंगे फिर उसके अंदर हम पानी आट करेंगे फिर इसे हम एक लिट से बन कर देंगे देखिए मेरी पॉपल चिंगरी यहाँ पर रेडी हो चुकी है उतानने के पहले मैं इसमें थोड़ी से चीनी आट करूँगी यह देखिए मैं मिलती हूँ आप से मेरे अगले वीडियो पर टेक केर बाई